नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे देश में हरिजन शब्द प्रतिबंधित है। आप किसी दलित को हरिजन नहीं कह सकते, असंवैधानिक है, असंसदीय है। फिर भी हमारे देश के एक सर्वश्रेष्ठ चैनल ने जाटव समाज को हरिजन कहकर संबोधित किया और उसके बाद पूरे देश में बवाल मचा हुआ है। दोस्तों, देश के लोग भड़के हुए हैं, जो पिछड़े हैं, दलित समाज है, वो इस वीडियो को लेकर दोस्तों बहुत ज्यादा नाराज हो गया है। दोस्तों, मेन स्ट्रीम मीडिया हमेशा बहुजनों की भावनाओं से खेलता है, उनकी खबरें नहीं दिखाता है और दिखाता भी है तो तोड़ मरोड़ कर पेश करता है। दोस्तों, सर्वश्रेष्ठ चैनल है एक हमारे देश में, आप सब जानते हैं वो कितना सर्वश्रेष्ठ है। उसके एक एंकर ने जो किया उससे पूरा जो दलित समुदाय है, खासतौर से एससी समाज है, वो नाराज है। मायावती जी की भी दोस्तों एक राय सामने आई है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। आज की वीडियो बहुत ज्यादा दोस्तों हमेशा की तरह इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो इस वीडियो की शुरुआत मैं सर्वश्रेष्ठ चैनल के इस क्लिप से करना चाहता हूं, जिसमें इस चैनल के एंकर ने जाटव समाज को हरिजन कहकर संबोधित किया और यही विवाद की असली वजह बन गया। लोग कह रहे हैं भाई ये किस तरह का जातिवादी एंकर है, इसके दिमाग में कूड़ा भरा है क्या, ये कैसे जाटव को हरिजन कह सकता है? और जबकि हरिजन शब्द का अंबेडकर से लेकर कांशीराम, मायावती जी ने अक्सर विरोध किया। चलिए दोस्तों, बिना देर किए सबसे पहले आपको मैं ये क्लिप दिखाना चाहता हूं जिसको लेकर लोग नाराज हैं। देखिए जरा ये वीडियो।
था उसे अखिलेश यादव ने मुमकिन करके दिखाया। अब जाटव यानी हरिजन मतदाताओं के एक हिस्से ने इस बार मायावती की अगुवाई वाली बीएसपी का साथ छोड़कर साइकिल की सवारी कर ली और इतना बड़ा सियासी उलटफेर यूपी में क्यों और कैसे हुआ, इसे जानने के लिए बीजेपी के संगठन महामंत्री बीएल संतोष ने पार्टी के दलित नेताओं के साथ बैठक करके मंथन किया।
तो दोस्तों, यहां पर जाटव समाज को हरिजन कहा गया और इसीलिए जो जाटव समाज है खासतौर से दोस्तों वो नाराज है। देखिए, अगर आप जाटव समाज नहीं समझ पाते हैं तो मैं दो नेताओं का नाम आपको बताता हूं। एक चंद्रशेखर आजाद हैं, एक मायावती जी हैं। ये जाटव समाज से ही आते हैं। और अगर मैं क्लियर करूं तो मायावती जी के जो हार्ड कोर वोटर हैं वो जाटव समाज है। और जाटव समाज को अगर हरिजन कहा गया है तो दोस्तों इसकी घोर निंदा होनी चाहिए। ये बेहद आपत्तिजनक है, मैं भी इसकी निंदा कर रहा हूं।
दोस्तों, हरिजन का मतलब क्या है? हरि का जन, भगवान का पुत्र या बेटा, संतान, जो भी आप कह लीजिए। दोस्तों, मायावती जी ने इसको लेकर बहुत पहले अपनी एक राय व्यक्त की थी। मैं चाहता हूं कि मायावती जी की वो राय आप लोग भी जानिए, समझिए। दोस्तों, मायावती जी की आत्मकथा हर साल आती है और वो बुक हमेशा आप देखते होंगे लॉन्च होती है, मेरा संघर्षमय जीवन। दोस्तों, इस बुक में मायावती जी ने गांधी को लेकर, हरिजन को लेकर अपने विचार व्यक्त किए हैं। दोस्तों, हरिजन शब्द पर मायावती जी की क्या राय है, इस पर चर्चा करनी बहुत जरूरी है। देखिए, हरिजन मतलब होता है हरि का जन, भगवान का बेटा, संतान, पुत्र, जो भी आप कह लीजिए। दोस्तों, हरिजन शब्द को लेकर मायावती जी ने हमेशा विरोध किया, हमेशा विरोध किया। हरिजन शब्द की उत्पत्ति कहा जाता है गांधी जी ने की थी। उनकी तो एक पत्रिका भी निकलती थी हरिजन के नाम से। और गांधी जी और अंबेडकर जी में कितना अंतर विरोध था, कितना वैचारिक विरोध था, ये तो हम जानते हैं। तो अंबेडकर जी को मानने वाली, पूजने वाली मायावती जी ने गांधी जी को लेकर दोस्तों चार विचार व्यक्त किए हैं। दोस्तों, मायावती जी ने गांधी जी के बारे में चार बड़ी बातें जो कही है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। और पहली बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि मायावती जी हरिजन शब्द से बहुत ज्यादा चिढ़ती हैं। चाहे आप दलितों को हरिजन कहिए और जाटों समाज को कहेंगे तो, तो फिर दोस्तों बहुत बड़ी बात हो जाएगी। तो गांधी जी पर क्या सोचती हैं मायावती जी, पहले तो इसे समझना जरूरी है। मायावती जी गांधी जी को दलित विरोधी बताती हैं, हरिजन शब्द के कहने पर आपत्ति जाहिर करती हैं और पूना पैक्ट में जिस तरीके से गांधी जी अड़ गए थे, अनशन कर रहे थे और बाबा साहेब को पीछे हटना पड़ा था, अपनी बात मनवाने के लिए गांधी जी ने अनशन किया था जब वो आरक्षण की बात सामने आई थी दोस्तों 1932 में, जब पूना पैक्ट का वो मामला आप लोगों को पता ही होगा, उसका भी यहां जिक्र करती हैं बहन जी कि जो गांधी जी थे उन्होंने बाबा साहेब का अपमान किया। दोस्तों, पत्रकार ने एक बार मायावती जी से सीधा सवाल पूछा, क्या आप महात्मा गांधी जी को महान पुरुष मानती हैं या नहीं? मायावती जी पहले चुप रहीं, फिर उन्होंने कहा, देखिए अब इस लफड़े में मुझे मत फंसाइए, मैं केवल बाबा साहेब को महान पुरुष मानती हूँ, मैं गांधी जी को उतना महान नहीं मानती हूँ, मैं बाबा साहेब को महान मानती हूँ। तो दोस्तों, गांधी जी पर मायावती जी का ये विचार कई लोगों को रास आया था, कई लोगों को नहीं आया था। तो दोस्तों, हरिजन शब्द पर जब मायावती जी गांधी जी को भी नहीं छोड़ रही हैं, हरिजन शब्द पर गांधी जी की भी आलोचना कर सकती हैं, तो फिर आज तक, तो फिर इस चैनल ने जो खुद को सर्वश्रेष्ठ होने का दावा करता है, इसके खिलाफ क्या कार्रवाई नहीं होनी चाहिए?
दोस्तों, अभी ये वीडियो वायरल हो रहा है और इस वीडियो की कड़ी निंदा हर कोई कर रहा है, क्योंकि दोस्तों जो शब्द संविधान में नहीं है, जिसको लेकर लोग चिढ़ते हैं, ऐतराज़ है एक समाज को, ऐसे में पूरे जाटव समाज को हरिजन कह देना ये कहां तक जायज़ है। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। क्या इस चैनल के एंकर के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए? अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।